दोस्तों RRB JE यानी जूनियर इंजीनियर की 2024 में 7934 वैकेंसी बहुत ही जल्द निकलने वाली हैं। बहुत ही जल्द ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा। तब तक इस वीडियो को सेव कर लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं बताऊंगा पूरा SELECTION PROCEDURE, एग्जाम का पैटर्न, इसके जॉब प्रोफाइल, जॉब में क्या होता है, किसके लिए अच्छी है और क्या-क्या फायदे होते हैं और किस एग्जाम में क्या-क्या पूछा जाता है। ठीक है, बिना टाइम वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं। 18 से 36 साल वाले इसमें भर सकेंगे। डिप्लोमा, बीटेक इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है। इसके अलावा जिनके चश्मा लगा हुआ है वो भी इसको भर सकते हैं। जॉब प्रोफाइल की बात करें तो 4200 ग्रेड पे की नौकरी है। जिनको समझ में नहीं आता 4200 ग्रेड पे क्या होता है, तो 4200 ग्रेड पे समझ लो एक यूपी में जो दरोगा होता है उसका भी 4200 ग्रेड पे होता है, टीचर का भी 4200 ग्रेड पे होता है। तो उतनी SALARY से थोड़ी सी उनको ज़्यादा मिलती है, क्योंकि इनके थोड़े से एक्स्ट्रा भत्ते वगैरह भी, अलाउंसेस वगैरह भी मिल जाते हैं। तो कुल मिला के जो स्टार्टिंग SALARY मिलती है वो लगभग साठ पैंसठ हज़ार रुपये होती है। और जब इनका बाद में प्रमोशन होता है तो प्रमोट होकर ये बनते हैं एसएससी यानी सीनियर सेक्शन इंजीनियर, जिनकी SALARY लगभग 1 लाख के आसपास होती है। बात करें इनके काम की तो मेनली मैनेजमेंट वाला वर्क होता है, इनको मैनेज करना होता है, इनके नीचे जो टेक्नीशियन होते हैं या और जो वर्कर होते हैं उनसे काम कराना होता है मेनली, और जब जरूरत पड़े तो खुद भी करना पड़ जाता है, हमेशा खुद नहीं करना पड़ता, मेनली इनको मैनेज करना होता है, ऐसा समझ लीजिए। ठीक है, दिमाग का ज़्यादा काम है, हाथ पैरों से ज़्यादा। पर इनकी जो जॉब का टाइम है वो फिक्स शेड्यूल का नहीं होता। अब इसमें डिपेंड करता है कि आप किस डिपार्टमेंट में हैं। मान लीजिए आप सिग्नल डिपार्टमेंट में हैं, ट्रैक डिपार्टमेंट में हैं, तो ये बिना शेड्यूल वाली नौकरी हो जाती है, क्योंकि आप पता चले काम करके घर पे आए और फिर कोई समस्या हुई तो फिर से आपको जाना पड़ सकता है। पर कुछ डिपार्टमेंट ऐसे भी होते हैं जिसमें कि मान लीजिए आपको कोई बहुत अच्छा डिपार्टमेंट मिल गया, आपकी शिफ्ट वाइज नौकरी भी हो सकती है। फिलहाल ये Railway की एक बहुत ही अच्छी रेप्यूटेड जॉब होती है, अच्छी इसमें SALARY के साथ साथ इज्जत भी होती है, बढ़िया नौकरी है। बात करें स्टेजेस की तो आपके सामने 4 स्टेजेस आएंगी दोस्तों। सबसे पहले आएगा सीबीटी 1, सीबीटी 2 और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल में तो आपको समस्या खास आनी नहीं है, इसका इतना कठिन मेडिकल नहीं होता। बात कर ली जाती है सीबीटी 1 और सीबीटी 2 की EXAM PATTERN की। सबसे पहले बात करते हैं, हमारा पहला टारगेट रहेगा सीबीटी 1, जो कि उम्मीद है कि अगर इस महीने के एंड तक नोटिफिकेशन आ गया तो शायद इस साल के एंड तक पेपर भी हो जाए। 100 नंबर का पेपर होगा जिसमें 30 नंबर की मैथ होगी, 30 नंबर की सॉरी 25 की रीजनिंग, 15 की जीए और 30 की साइंस। अब जो बच्चे एएलपी की तैयारी कर रहे हैं मैं उनको बताता था, आप 3 सब्जेक्ट पर मेन फोकस रखो अगर आपको Railway में एंट्री मारनी है। पहला सब्जेक्ट मैथ, दूसरा सब्जेक्ट रीजनिंग और तीसरा subject science. Math, reasoning, science यहां पर मिलके आ जाएगी 30 30 60 20 85 नंबर की। 3 सब्जेक्ट मिलकर 85 नंबर आपको दे रहे हैं, बचा 15 नंबर का जनरल अवेयरनेस।
ठीक है। जनरल अवेयरनेस को कैस, किस तरह से आपको करना है, तीन सब्जेक्ट तो आपको बहुत अच्छे से करने हैं। जनरल अवेयरनेस के लिए आप किसी यूट्यूब चैनल से ट्रिक्स की हेल्प से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें अच्छी कर सकते हो। मेरी जीके कमजोर है इसलिए मैं समझता हूं कि बाकियों की भी कमजोर होगी, हालांकि आप में से बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिनकी जीके बहुत अच्छी है, तो उनको इस पर ज्यादा समय नहीं लगाना है। <coughs> मैथ, रीजनिंग, साइंस को आप नहीं छोड़ सकते हो, ठीक है। कुल मिला के 100 नंबर का पेपर होगा और जो बच्चे सीबीटी 1 में पास होंगे वो जाएंगे फिर सीबीटी 2 में। सीबीटी 2 में क्या है, 150 नंबर का पेपर होगा, 150, जिसमें से 100 नंबर का होगा टेक्निकल, ठीक, और जो बचे हुए 50 नंबर हैं वो होगा नॉन टेक्निकल, ठीक है। अब नॉन टेक्निकल में क्या क्या पूछा जाता है वो देखिए। इस बार फिर से 15 नंबर की जनरल अवेयरनेस, ठीक, और 15 नंबर की फिजिक्स केमिस्ट्री, एक तरह से ये साइंस का ही हिस्सा आ गया, ठीक है। इसके अलावा 10 नंबर की कंप्यूटर, ठीक है, कंप्यूटर हो गया, ये साइंस का हिस्सा हो गया, और ये जीए है ही, और 10 नंबर की basics of environment and pollution control. ये आपको सब्जेक्ट दिखने में अलग लग सकते हैं बच्चे। 100 नंबर, 100 नंबर के टेक्निकल के सवाल, जो आप लोगों ने क्या कहते हैं अपनी पढ़ाई करी है, टेक्निकल जो बैकग्राउंड है आपका, मान लीजिए कोई मैकेनिकल से, कोई इलेक्ट्रिकल से है, जिससे भी आप सब्जेक्ट से हैं, आपको उसके 100 सवाल मिलेंगे। तो 50 नॉन टेक्निकल, 100 टेक्निकल के कुल मिला के 150 नंबर के ये बैठेंगे। अब बात आती है कि भैया तैयारी कैसे करें। जेई बहुत अच्छा सब है, जिसका टेक्निकल अच्छा है उसको सिर्फ इस समय नॉन टेक पर फोकस करना है। तैयारी के लिए मैं कुछ बुक्स आपको बता देता हूं। आप में से जो भी Railway में एएलपी की तैयारी कर रहे हैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपके पास ये बुक्स होंगी। ये है किरण पब्लिकेशन की मैथमेटिक्स, जिसमें कि चैप्टर वाइज सवाल हैं, ठीक है। रीजनिंग की आप जो खरीदना ना वो ये वाली इस तरह की खरीदना जिसमें chapter wise and type wise दोनों हो। मैथ की भी वो वाली लेना, अगर चैप्टर वाइज के साथ साथ यहाँ पर टाइप वाइज लिखा हो तो बहुत अच्छी बात है, वो और ज्यादा इजी बुक हो जाती है, ठीक है। इसमें भी कोई समस्या नहीं है, बस टाइप वाइज वाली बुक में और अच्छे से कैटेगराइज कर दिया गया है। मैथ रीजनिंग हो गया, सीबीटी 1 में आपको मैथ रीजनिंग की जरूरत पड़ेगी, सीबीटी 2 में कोई खास जरूरत नहीं पड़ेगी। इसके अलावा आप दोनों में देखोगे 15-15 नंबर की जीए यानी जनरल अवेयरनेस, ये किरण पब्लिकेशन की वन लाइनर अप्रोच के नाम से बुक आती है, काफी फेमस बुक है, ठीक है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो ये भी ले सकते हैं, इसमें सामान्य विज्ञान यानी साइंस के चैप्टर वाइज सवाल है जो Railway में पूछे गए हैं। कहाँ पूछे गए हैं? Railway में। Railway में ज्यादातर क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, इस बच-, इस चीज का बहुत फायदा भी मिलता है बच्चों को कि क्वेश्चन रिपीट होते हैं तो उनको तैयारी करने में आसानी होती है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो मैं आपको बता देता हूं, वो है किरण पब्लिकेशन की कौन सी बुक्स। भाई जिस पेपर की आप तैयारी कर रहे हैं अगर आपको पता ही नहीं वो पेपर, उसका पेपर कैसा आना है तो फायदा ही क्या है। तो आपको लेनी है किरण पब्लिकेशन की RRB JE की प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ये हर एग्जाम, ये मैं ये नहीं कह रहा कि इसके लिए, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो स्टेट का हो, सेंटर का हो, Railway का हो या अदर का हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो आपको लेने ही हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर वाली बुक आपको उस पेपर एग्जाम के लिए लेनी लेनी है। इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा। आपको पता चलेगा कि जो आप 100 सवाल कर रहे हो वो गिवन टाइम में कर पा रहे हो या फिर नहीं कर पा रहे हैं, या फिर आपके मान लीजिए 100 में से 72 नंबर आ रहे हैं तो क्या ये 72 सफिशिएंट हैं to clear the cut off और नॉट। ठीक है, आपको बहुत चीज़ें पता चलेंगी। आपको पता चलेगा कि आप मैथ में ज़्यादा समय ले जा रहे हो या रीजनिंग में, या फिर इस एग्जाम की मैथ रीजनिंग उस लेवल की है कि नहीं जिस लेवल की आपकी तैयारी है। तो आपके स्क्रीन पर ये बुक आ रही हैं जिसमें कि RRB JE की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाली बुक हैं। सारी बुक्स का जो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको, आप वहां से क्लिक करके मंगा सकते हैं, या फिर आप किसी दुकान पर जाएंगे तो वहां भी आपको बहुत इजीली मिल जाएंगे, और नहीं मिलती हैं तो आप अमेजन फ्लिपकार्ट खोलिए, सर्च पर डालिए और मंगा लीजिए। देखिए इन बुक का फायदा क्या है, अब मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको बताया कि जो भी एएलपी की तैयारी कर रहा होगा, मुझे उम्मीद है उसके पास ये बुक होंगी। ठीक, अब आपको अलग-अलग बार के लिए बुक लेनी ही नहीं है। आपने एक बार एएलपी के लिए मान लीजिए ले ली बुक, आपको एसआई हो, चाहे कांस्टेबल हो, चाहे ग्रुप डी हो, चाहे एनटीपीसी हो, इसके अलावा Railway में कोई अदर एग्जाम भी हो, फिर आपको उसके लिए रीजनिंग के लिए दोबारा बुक नहीं लेनी है अलग से। एक ही बुक से आपके सारे एग्जाम में वही काम आती चली जाएगी। तो बुक एक बार में ही ऐसी ले लीजिए जिससे कि हर एग्जाम में वो काम आ जाए, हर एग्जाम के उसके में सवाल हों। अब इस बुक में ऐसा थोड़ी है कि सिर्फ जेई के भी सवाल हैं, इसमें एएलपी के भी सवाल हैं, इसमें एनटीपीसी के भी सवाल हैं। अभी कुछ समय बाद एनटीपीसी की वैकेंसी आएंगी तो एनटीपीसी के भी उसमें सवाल मिलेंगे। अब आप में से इस वैकेंसी से रिलेटेड जो भी बातें हैं, जो भी सवाल हैं, वो पूछ सकते हैं। वैसे मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं, अपने टाइम में मैंने भी दिया था RRB JE का, ठीक है। एएलपी में मेरा तब तक हो गया था, पता नहीं नहीं हुआ था, शायद नहीं हुआ था, पता नहीं, मुझे पक्का ध्यान नहीं है। ए जेई का दिया था, सीबीटी वन क्लियर हो गया था, फिर हुआ था सीबीटी टू। अब दिक्कत क्या आती है, जिन बच्चों का टेक्निकल अच्छा नहीं होता है, भाई हमने बीटेक किया है, सरकारी कॉलेज से किया है, हमने उतने अच्छे से पढ़ाई नहीं करी ना, उतने अच्छे से कह सकते हो होती भी नहीं थी, हमने भी नहीं करी, तो हमारा जो टेक्निकल बैकग्राउंड था उतना अच्छा नहीं था और उतने मन से हम पढ़े भी नहीं, क्योंकि गाइडेंस की कमी हो जाती है। मैं, सही में हम ढूंढते थे यूट्यूब पर बैठकर कि या बुक्स के लिए कि हम कौन सी बुक लें, कौन सी। हर यूट्यूब वाला कहता था भाई जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आएगा, जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो आएगा। पढ़ा भी था, आता ही नहीं था। तो कुछ ऐसी दिक्कतें हुई कि भाई हमारे डेढ़ सौ में से उतने नंबर नहीं आ पाए जितने की कट ऑफ उसकी गई थी, ठीक है। तो मेरा ये पर्सनल एक्सपीरियंस रहा जो मैंने आपको सच सच बता दिया कि सीबीटी वन क्लियर हो गया था, सीबीटी टू क्लियर नहीं हुआ था। पढ़ाई थोड़ी सी करी थी हमने, बहुत ज़्यादा भी नहीं करी, मतलब ऐसा समझ लो पूरी सत्तर अस्सी परसेंट हमने तैयारी करी कि पेपर आते आने से एक दिन पहले भी हमारा सिलेबस कंप्लीट ही नहीं हो पाया था। यूट्यूब से पढ़ रहे थे और सीरियस जो बच्चे नहीं होते वो नहीं निकल पाते, सीधी सी बात ये है। अब जो भी रहा हो, हम पास नहीं हो पाए, तो आपके लिए मैं इसीलिए स्टार्टिंग में ही बता रहा हूँ कि आपको अगर तैयारी करनी है तो अभी से ही इसको जुट जाइए, ये मानकर कि बहुत ही जल्द इसका नोटिफिकेशन आएगा, क्योंकि बाद में टाइम कम बचेगा। जब समय कम बचेगा तो आपको समस्या होगी, आप जल्दीबाजी में पढ़ेंगे। मैंने भी जल्दीबाजी में पढ़ा था। जब आप कोई चीज़ जल्दीबाजी में पढ़ते हैं तो वो उतने समझ में नहीं आती है, बहुत बार थोड़ी देर के लिए समझ में आ जाएगी, फिर आप शाम तक अगले दिन तक उसको भूल जाएंगे। तो ये समस्याएं हमारे सामने आती हैं। तो उम्मीद है आप इस EXAM PATTERN के हिसाब से पढ़ेंगे। सीबीटी वन में आपको कोई समस्या नहीं आएगी अगर आप एएलपी की तैयारी कर रहे हो। लो कुछ नहीं है सीबीटी वन में। अगर आप एएलपी की तैयारी कर रहे हो तो करते रहो, जेई के लिए आपको अलग से नहीं पढ़ना। जेई के लिए आपको थोड़ा सा ध्यान देना है सीबीटी टू पर, और वही मेन है, वही डिसाइडिंग है, वही कट ऑफ बनेगी, उसी से आपकी नौकरी लगेगी। ठीक है, तो आपको जैसा भी हो आप बता दीजिएगा। अगर आपके कोई सवाल हो, कोई कंफ्यूजन हो, आप कमेंट में कर दीजिए, बता दीजिए। ऑफिशियल नोटिफिकेशन जिस दिन आएगा उस दिन मैं आपके सामने वीडियो, मतलब नौकरी पर रहा तो एक, दो तीन दिन लग सकते हैं बनाने में, तो कुल मिला के आपके लिए वीडियो जरूर आएगी। बात यही रहेगी, EXAM PATTERN यही होता है, ये सवाल होते हैं, सब्जेक्ट होते हैं। आप में से बहुत से कंफ्यूज ही होंगे कि अरे सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं, तो भैया ये सब्जेक्ट होते हैं। ठीक, सीबीटी वन एएलपी के सीबीटी वन जैसा ही होता है, ठीक, पर सीबीटी टू बिल्कुल अलग होता है। सीबीटी टू के लिए अब बाकायदा आपको स्ट्रेटेजी बनाकर पढ़ना होगा कि किस सब्जेक्ट की किस बुक से पढ़ें, किस यूट्यूब चैनल से पढ़ें, किस कोचिंग से पढ़ें, कितने नंबर लाएं।